हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मध्यकालीन भारत के अगले लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। जैसे पिछले लेक्चर में हमने कहां तक पढ़ लिया था, हमने पढ़ लिया था Qutb-ud-din Aibak और इल्तुतमिश के बारे में हम सारी बेसिक चीजें पढ़ चुके। हमने देखा Qutb-ud-din Aibak ने Delhi Sultanate की स्थापना की और इल्तुतमिश एक वास्तविक संस्थापक बने जिन्होंने Delhi Sultanate की नींवों को मजबूत किया। इन्होंने इक्ता सिस्टम लाया, इन्होंने क्वाइनेज सिस्टम स्टार्ट किया, इन्होंने शासन को सुदृढ़ किया, मंगोलों के आक्रमण के पश्चात इसको और मजबूती प्रदान की। तो देखिए, वास्तविक शासक का मतलब है लंबे समय तक शासन करेगा। जो अल्पकालिक था वो फाउंडर था, क्योंकि जैसे Qutb-ud-din Aibak बैठे उनको ज्यादा समय मिला ही नहीं, चार वर्ष में उनकी मृत्यु हो गई। इल्तुतमिश के मरने के बाद उन्होंने जिसको अपना उत्तराधिकारी चूज किया वो थी रजिया सुल्ताना। अगर रजिया सुल्ताना के बारे में आपको बहुत कुछ जानना है तो हेमा मालिनी की एक पिक्चर है रजिया सुल्ताना, कभी भी मौका मिले पुरानी पिक्चर देखिए, इसमें सच में इतिहास का वर्णन बहुत अच्छे से किया गया है, तो आपको इनके बारे में बहुत कुछ पता चल जाएगा। रजिया सुल्ताना के बारे में बात करें तो इनके बीच में स्ट्रगल होता है, कैसे होता है? रीजन सिंपल है, इस्लाम में किसी महिला को शासक बनते हुए नहीं देख सकते। तो जो मुगल नोबल्स हैं, जो अधिकारी हैं, जो सरदार हैं, वो उस महिला के खिलाफ खड़े होंगे। और इन्होंने क्या किया, इनके सुपुत्र को बैठा दिया। जब इनको बैठा दिया तो ये क्या कर रही थी, जुम्मे वाले दिन कहां चली जाती हैं, मस्जिद। मस्जिद जाके दिल्ली से बोलती है, दिल्ली की जनता इनको बैठा देती है। अच्छा, बैठने के बाद ये क्या करती हैं, अब्बासियन स्लेव होता है, जो कि अब्बासियन स्लेव को बहुत अच्छा नहीं माना जाता था, ये हायर क्लेन में नहीं आते थे। वहां पे एक होते हैं जमालुद्दीन याकूत, इन्हें क्या बनाते थे, आमिर अखनूर। आमिर अखनूर मतलब होता है सुपरिंटेंडेंट ऑफ हॉर्सेस। अब देखने में तो आपको ये बहुत नॉर्मल चीज लग रही होगी, पर जैसे मैंने पहले बोला तुर्क की विजय का कारण था घुड़सवार सैनिक। अब जो पूरी उनकी सेना की रीढ़ है उसका मुखिया कौन है, अब्बासियन स्लेव, जिसको कोई नहीं पसंद करता। जो तुर्क अमीर थे उनका ग्रुप एक चहलगानी था, ये ग्रुप ऑफ फोर्टी इल्तुतमिश ने बनाया था, जो मैंने लेक्चर में आपको नहीं बताया लास्ट में, पर ग्रुप ऑफ फोर्टी जो बना था वो जेलस हो गए इस अपॉइंटमेंट से। इसके बाद अल्तुनिया के गवर्नर थे, सिंध के गवर्नर थे, जिन्होंने रिवोल्ट किया। इनसे बदला लेने के लिए क्या करते हैं, अल्तुनिया के पास ये जाती हैं। जब जाती हैं अल्तुनिया में ये हार जाती हैं, अल्तुनिया से हारती हैं। सरहिंद में इन्हें जेल में डाल दिया जाता है। जब इन्हें जेल में बंदी बना लिया जाता है तो इनसे वार्तालाप होती है, वार्तालाप के बाद इनसे बोला जाता है। तो ये जेल में रहते रहते अल्तुनिया को प्रपोज करती है और इनसे विवाह कर लेती है। इनसे विवाह करके दोबारा आती हैं Delhi Sultanate को कैप्चर करने, बट अनलकली ये हार जाती हैं और जब लौट रही होती है तो कुछ लुटेरे इनको और इनके पति देव को, अल्तुनिया को मार देते हैं। जैसे ये मरती हैं, इसके बाद मुइज़ुद्दीन बहराम शाह को बैठाया जाता है, जो ज्यादा दिन गद्दी पे नहीं बैठ पाते। इसके बाद बैठाया जाता है अलाउद्दीन मसूद शाह, ये भी मर जाते हैं। इन दोनों के बाद अब पावर स्ट्रगल स्टार्ट होती है तो BALBAN शक्ति में आता है और नसरुद्दीन महमूद को बैठा देता है। तो अगला बड़ा शासक होता है नसरुद्दीन महमूद। याद रखिए, अब जो चहलगानी ग्रुप है वो शासन कर रही है, BALBAN इसमें इंपॉर्टेंट है। तो BALBAN इसको बैठा के क्या करता है, शक्ति अपने हाथ में रखता है और इसको क्या बना देता है, दामाद, अपनी बेटी का विवाह कर देता है इससे। अब उलुग खान जिन्हें BALBAN बोलते हैं, ये वास्तव शक्ति का शासन कर रहे हैं। अच्छा, 46 से 65 तक सारी बातें इन्होंने सुनी, महमूद ने जो कहा, जो कहा गया महमूद ने वो किया, पर उसके बाद भी BALBAN का पेट नहीं भरता। 65 में इनको जहर देते हैं और जहर देने के बाद ये गद्दी पर बैठ जाते हैं। 1250 में तुर्किश नोबल थॉट कॉन्स्पिरेसी और BALBAN को बाहर करते हैं और, अ, इमानुद्दीन रेहान को बना देते हैं नायब। BALBAN वापस हासी से जब आते हैं तो इनको लगता है कि अब इसको जिंदा रखने की जरूरत नहीं है, तो अपने ही दामाद को जहर दे के मार देते हैं। और मारने के बाद Delhi Sultanate का सबसे पहला सबसे शक्तिशाली शासक सामने आता है जिसका नाम है BALBAN। अच्छा, एक क्वेश्चन पीसीएस में और आईएएस में पूछा जा चुका है कि स्लेव ऑफ स्लेव कौन है। देखिए दो वर्ड हैं, एक वर्ड है दास का दास और एक है दासों का दास। तो आप इस सीक्वेंस को कैसे याद करोगे? ये है Muhammad Ghori, Muhammad Ghori का स्लेव कौन है? Qutb-ud-din Aibak। Qutb-ud-din Aibak का स्लेव है इल्तुतमिश और इल्तुतमिश का स्लेव है BALBAN। तो अगर दास के दास की बात करेंगे तो उत्तर क्या आएगा? इल्तुतमिश। पर अगर दासों के दास की बात करेंगे तो आंसर क्या आएगा? BALBAN। ये आपको याद रखना है। मतलब स्लेव का भी स्लेव जो है वो शासक बन गया, उसका नाम है BALBAN। अब BALBAN जब शासक में आते हैं तो क्या करते हैं? गद्दी की प्रेस्टीज बढ़ा देते हैं। अब ये नई चीजें स्टार्ट करते हैं। ऐसे झुक के सजदा होता है तो सजदा करिए और पैबोज दंडवत प्रणाम करके राजा के पैरों को चूमना, ये भाई साहब स्टार्ट करते हैं और कहते हैं मैं अफरासियाज का वंशज हूं, भाई मेरे से बड़ा कोई है नहीं, और मैं जब भी किसी ले मैन को देखता हूं तो नंगी तलवार लेकर उसे मारने का मन करता है। कह रहे हैं ये क्या? कह रहे हैं हम तो मार देंगे भाई, हमें कोई गंदा इंसान दिखा, कोई शैतानी करते हुए दिखा, तो लोगों को बुरा लगा। इन्होंने कहा अच्छा भाई। अब ये कहते हैं ब्लड, कह रहे हैं कि प्योरिटी ऑफ ब्लड पता है, तो ये नहीं चाहते थे कोई भी लो बॉन्ड जो है वो गद्दी पर बैठे। इन्होंने खुद को जिल्ले इलाही का मतलब ईश्वर की परछाई, कह रहे भगवान की मैं छाया हूं तो मैं भगवान हूं। उसके बाद इन्होंने अपना नाम लिखा नासिर अमीरुल मोमिन, मतलब खलीफा का दायां हाथ। बताइए सब कुछ ले आए। उसके बाद का रक्त और लौह की नीति, ब्लड एंड आयरन, मतलब रक्त और लौह का सिद्धांत लाए कि या तो तलवार से हम काम करेंगे, हमें रिश्तेदारी से कोई मतलब नहीं, अगर शासन की बात है हम किसी को मार देंगे। Himself being the part of powerful group of nobles, Chahalgani का भाग थे, उसके बाद भी चहलगानी को इन्होंने खत्म कर दिया। इन्होंने कहा ना बेटा तुम आपस में शादी करोगे, ना पार्टी करोगे, ना दारू पियोगे, ना मस्ती करोगे, ना एंजॉय करोगे, कुछ भी नहीं करोगे, अब शांति से बैठोगे। कह रहे ठीक। अब इन्होंने कहा कि मंगोलों को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने एक विभाग बनाया जिसे बोला दीवाने आरिज, और दीवाने आरिज का हेड अपने बेटे को बनाया। जो इनका बेटा था वो मंगोल के आक्रमण में ही मर गया।
बेटा उसके मरने के बाद भी दरबार में खबर आई, ये रोए नहीं। कहा जाता है इनके दासियों ने भी कभी इन्हें राजकीय पोशाक को छोड़ के किसी ड्रेस में नहीं देखा, इतने ज्यादा कट्टर शासक ये बने। अब इनकी स्ट्रेंथ क्या थी? फोर्ट ऑफ भटिंडा, है ना, सुमान, समन, ये सब पार्ट थे मंगोल पॉलिसी के, यहां पर ये बैठते थे। देखिए, his sons Prince Mahmud को खाने शहीद की उपाधि दी गई जब मंगोलों के अटैक में इनकी डेथ हो गई, है ना। इन्होंने तुगरिल खान का रिबेल हुआ था बंगाल में, उसको मार दिया। और इसको मार के इन्होंने क्या किया था, जब इसको मारा, इन्हीं का रिश्तेदार था, इसको मारा, गले को काट के दीवार की, किले की दीवार पे टांग दिया और इस व्यक्ति के मांस को शाही किचन में पकाया, इंसान की बॉडी पकाई और इसी के परिवार को खिला दिया। इतने कट्टर थे भाई साहब। इसके बाद इन्होंने क्या किया, इनके बेटे जो थे इनको गवर्नर बंगाल का बना दिया। BALBAN ने कभी भी कोई भी कॉन्क्वेस्ट नहीं की क्योंकि इन्हें हमेशा मंगोलों का खतरा रहता था। BALBAN की मृत्यु होती है 1236 में। कैकुबाद और कैमूर्स इसके बाद सुल्तान बनते हैं। कैमूर लास्ट इल्बारी रूलर था जिसे जलाउद्दीन मारकर गद्दी हासिल कर लेते हैं। इसके बाद बेटा Delhi Sultanate में हमारा गुलाम वंश खत्म हो जाता है। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। God bless you all, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।